हेलो एब्रिवान वेलकम टू आवर चैनल मैं हुआ श्वरिया शुरू के दिनों से ही महिलाओं को उत्सुकता यह होती है कि प्रेगनेंसी जाने अक्सर महिलाओं के पेट के नीचले हिस्से में थोड़ी से क्रैंपिंग होते रहती है चोटे-चोटे समय के लिए यह अगर क् कि महिलाओं उस प्रेगनेंसी के दर्द को कई बार इंप्लांटेशन क्रैंप समझ कर छोड़ देती है और निकलता क्या है कि एक्टॉपिक प्रेगनेंसी रहती है और इस वज़े से महिलाओं को अक्सर पेट में दर्द बना रहता है इंप्लांटेशन क्रैंप क्या होता है यह implantation days में ही आएगा यानि कि जब आपका ROP होगा गरभाश्य की दीवार पर तभी आपको implantation का cramp समझ में आएगा और अगर उसके बाद आपको यानि कि डेट मिस हो चुका है आपको अभी भी आपको लगतार दर्द होते रह रह रहा है और साथ में आपको चकर जैसा फीर होता है पेट की निचले से में बहुत जादा दर्द होता है स्पोर्टिंग दिखती है अक्सर तो यह एक टॉपिक प्रेगनेंसी का और बहुत जादा अगर आपको स्पोर्टिंग दिख रहा है तो यह मिस्ट अबॉर्शन का भी साइन हो सकता है तो इंप्लांटेशन डेज में अगर आपको दर्ध हुआ कुछ घंटे महसू सब्सक्राइम्शन कीoth sehr शन डेज का मोन आपके अक्सर देट मिस्टेह नॉर्मल जहां को अक्सर डेट मिस्टेह को पहले ही इंप्लांटेशन क्रम्प हो है implantation cramp आपके evolution के चट्थे से लेके बारवे दिन के बीच में होगा नॉर्मली जो implantation phase जिसे हम कहते हैं होता तो यह date miss होने के बाद भी कई महिलाओं को हो जिन में बहुत लेट लेट सारे symptoms दिख़़े हैं बहुत लेट लेट सारे activities हो रहे हैं लेट से पहले होता है implantation यह implantation डेज में आपको पेट के निचले हिस्से में हलका सा दर्द महसूस होगा यह दर्द बहुत जादा तिव्ड नहीं होता है बहुत जादा मरोड जैसा यह बहुत बड़ा एठन जैसा दर्द नहीं होता है यह दर्द कुछ बोला मैंने जैसे कि कुछ मिंटो या फिर उसी दिन महसूस होगा फिर चला जाएगा दर्द के साथ हो सकता है हलका सा sporting भी नजर आए फिर वो भी कभी नजर नहीं आए डेट में सोने के बाद भी नहीं तो यह implantation क्रैंप है implantation क्रैंप का दर्द जो है चुबन जैसा मरोर जैसा यह एठन जैसा यह टिकलिंग जैसा गुदगुदी जैसा वैसा भी दर्द होता है कई महिलाओं को तो दर्द अनुभाव भी नहीं होता है इतना हलका सा क्रैंप होता है कि कब आया कब चला गया यह भी अनु पता चलने के बाद भी बनी हुईयए जैसे कि यह दर्द आपको भूले सपायर देट के पांस से दर्व दिनों के बाद आपको बहुत जादा महसूल हो रहा है पेट में दर्द आपको बहुत जदधे ठकान जैसा यासर चकड़ाने जैसा बहुत deh पहीने चूटने जैसा दर्ध अक्सर बना रहता है D कभी लगता है तो मतले बच्चा ना आ के फेलपीन आ जाता है तो ये नहीं होता है वहान से बच्चे का विकास नहीं हो नहीं हो पाता रहत वह다 है ludzie lot को कोई लक्षन महसूस नहीं होते हैं आपको यह वीडियो पसंद आयो है वीडियो पसंद आयद वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब कॉमेंट करते जाएं धन्यवाद